पांच बच्चों की मा साधना देवी को दो बच्चों के पिता अनूज पासवान के साथ प्यार हो गया दोनों घर से भाग गए और चार दिन पटनाई स्टेशन प्रगुजारी वहीं आज वो अपने प्रेमी के साथ भागलपूर लोटे और दोनों सेंडिस कमपाउंड में बैठे हुए थे इसी बीच पहले पती बच्रंगी पासवान को पतनी के सेंडिस कमपाउंड में बैठने की सूच ना मिली इसके बाद पती तिलका मांजी पुलीस को लेकर सेंडिस कमपाउंड पहुचा और वहाँ दोनों को पुलीस ने हिरासत में ले लिया रसल बंजरंगी पासवान को साधना देवी से पांच बच्चे हैं वही वह जिसके साथ घर से भागी वह भी साधी सुदा है प्रेमी अनूच पासवान को भी दो बच्चे हैं उसका कहना है कि उसकी पहली पत्नी उसे खाना पिना नहीं देती जिस कारण वो साधना से प्रेम करने लगा और अब दोनों एक दूसरे के साथ रहने की कसमे खा रहे हैं दूसरी तरब साधना भी अपने पांचों बच्चों को अपने पहले पती को सुपुर्द कर अपने प्रेमी के साथ रहने की मांग कर रही है अलाकि पती बज़रंगी पासवान का कहना है कि अब जो फैसला पुलीस करेगी वो उसे कबूल है इसले तो इसरे तो दुसरे से प्यार कर खिलिलो अ का साथ बच्चा चो तो बच्ची साथ जे साथ एंगर जानों अभी ह्यान नाम की ब्लत तुरों नाम की ब्लत अनुजकुमार कहा गढ़ चो ठाण बेपूर है एक्रेशात रहना छे पहला पती छोड़ी देना छे बाल बच्चा छे तुरो पांच को पापास पास पासे ते तुरो मतलब कोई ममताने चे कि हमने बच्चा छे किना मलत तुरो कहां घर बताओ ना अब उक्रे मोनना अब की वले नहले यह कलो अमा कमाई भाई के पना घर उम दखेवे तुरो पांच को पत्नी की कहे तुरो पासे रहता है तो बाल बच्चा छे तुरो मैं आखते ठीक ने लग जे बे अब थान हैं नजे होता है तुरो नाम की होले यहां? भागलपूर जिले में बच्चा चोर गिर्ह सक्रिया हो गया है ताजा मामला भागलपूर के ततारपूर थाना च्छतर का है जहां इस्टेशन चौक के समीप एक होटल से एक साल के बच्चे की चोरी एक महिला दौरा कर ली गई वहीं चोरी हुए बच्चे की मा सुल्तानगन थनाचतर के अबजू गंज कासिमाबाद निवासी सजनी कुमारी का कहना है कि सुल्तानगन से ट्रेन पकड़ कर भागलपूर आ रहे थे इसी दुरान बगल में एक महिला बैठी वी थी उसने अपने आपको सबौर की रहने वाली बताई और भागलपूर पहुंसते ही एक कोटल में खाना खाने के लिए वो गए वो महिला भी साथ थी इसी दुरान जब मैं हाथ दूने गई तो वो महिला मेरे बच्चे को लेकर चमपत हो गई हलाकि मामले की जानकारी पर 112 टीम के दुरा प्रित महिला को कोटवाली थाना ले जाया गया कोटवाली थाना के दरोगा फूजा कुमारी घटना समय पहुंचकर जाज परताल भी की पर बाद में मामला ततारपूर थाना होने के कारण प्रित महिला को ततारपूर थाना भीज दिया गया अब देखना है प्रित महिला सजनी कुमारी को एक साल की ननही बच्ची मिल पाती है या नहीं कहां सा बच्चा तुरा चुरिय होगे हां गाल चिरीय से कहां इश्ठेसन से हमां घा ओटल में खाना खालत लिह priority है कैसल के 안 astronomers एक्न्टना चले बुले चले हो दब तब प्रों के मिल्या भागी कि लृष्ट कुछ को ओम भासकर विधान सवा संयोजक के भागलपूर भारती जन्ता पार्टी की और से भागलपूर बिहार और देशवासियों को दुर्गापुजा की धेर सारी सुबकामनाएं मैं दुर्गापुजा एवं भीजापुजा की हार देशव खामनाएं देता हूं दुर्गापुजा सक्ति की पुजा है आपको मादुर्गे सक्ति दे कि आप अपने जीवाल के लक्षों को प्राथ कर सके साथी भीजाप रस्वी का तेवार है जो हुले भीजापुजा दाथाउसित आती है असत्य पर सत्य की जीत बुराईयों पर अच्छाई दी जीत हमें दुबाती है खास्त आपके और सरवतां दिनोंदी विचा बहाराय जाड़ित हो रही है इस पर आपको नज़र्वक्री होगी छोटे-छोटे स्वार्थ के लिए आप अपने धर्व का बनी रही है इसने साथ यह बहुत दिने दव है कि यह आप मां दुगा का पुजा कर रहे हैं आपको सहलबा दे लेकिन धर्वे भी मां है इता है सबीरों उल्गा भी ध्यान वख्याद और बोड़ा पेंबें सिर्फ आप भी उनके सारा हैं जिदोंने अगले पबरकर आपको यहां तक लाए है फुलका चाबर रंदिवार राशकुमार रंजन पहल ग्रूप की ओर से भागलपूर बिहार और देश वासियों को दुर्गापुजा की धेर सारी सुब कामनाए मात्री शक्ति के आराधनों के लिए वर्स में नौदिर विशेश रूप से दिया गिया है और यह नारी शक्ति के आदर और सम्मान का प्रतीक है और हमें यह अनसास दिलाता है कि नारी शक्ति को किस रूप से पुजा जाता है साथी साथ समाज के अन्य पूधाओं को भी उनकी शक्ति का एहसास दिलाता है जिस तरह से हम लोग नवडात्री में माता के नो निपो का पुझा करते हैं उसी तरह से हमें नारी शुक्ति के विविन गुणों का पहचान करना चाहिए और माता बेटी एवुपत्नी को वैसे ही सम्मान देना चाहिए तो आएए इस नवडात्री हम लोग पासना के साथ साथ नारी को सम्मान करने के लिए संकल्पले और दृड संकाई बने जयर माता दी राकिस कुमार दूबे उर्फ गुड़ु दूबे पूर्व वार्ड पारसद और नीशा दूबे वार्ड नंबर 22 की पारसद की ओर से भागलपूर बिहार और देश वासियों को दृगा पूजा की धेर सारी सुबकामना है नमस्कार मैं मनिश एदर शाइन मंदिर नक्तुलियाक की ओर से तमाम सहर वासियों एवं पूरे देश वासियों को दृगा पूजा की अर्दिक बदाई एवं शुबकामना जय शाइन नमस्कार मैं रवी जह, जहा प्रुपटीज की ओर से तमाम भावे उर वासियों और देश वासियों को दुरुगा पुजय कार्विक सुब कामनाय देटा हूँ जय माता दे नमस्कार, मैं अभेराय डिरेक्टर एडियारस प्रोपर्टीज अभेरपूर्ट की ओसे समस्भावरत्र वासियों, बिरार वासियों, एवन देश वासियों को लुगा तुजा डिपावरी एवन ठट पुजा की आदिक बदाई जैता भी जैमा परूँ नमस्कार, मैं डॉक्टर कुमागीर हवल्पूर की समस्त जनता की दुर्गा पुजा के आवरी तेवर्चप पजा की आदिक शिकाना एदाओ जैमा परूँ जय ही बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरत रही रोता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा च्छति ग्रस्थ हो जाता है और उसके बच्चरे की सम्मावना कम हो जाती है और यदी बचा तो भविस्व में उसमें बिकलांगता की समस्या आती है जिसे CP कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिन्दगी भर बच्चा बिकलांगता से जूद सकता है ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थिरेपी का सहरा लिया जाता है जन से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थिरेपी दिया जाए तो उसका CP की समस्या कम होती है और बचने के भी संभावना बढ़ती है पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के सने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उपलब्द है कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप सने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में जरू संपर करें सार्दिया नवराद के नौवे दिन घरों और मंदिरों में कन्या पूजन का आयोजन किया गया कन्याओं को मा दुर्गा का रोप मानकर उन्हें पूडी, खीर, चना, नार्यल, हलुआ का भोजन करवाया गया और उपहार और दच्चना दिया गया विसेश रूप से उत्तर भारत में नवरातरी के दिनों कन्या पूजन या कन्या भोज आयोजित करके कन्याओं को घरों में और मंदिरों में आमंत्रित करने की परंपरा है पूजारी ने बताया कि छोटी लड़कियों को पिर्थवी पर देवी दुर्गा का अवतार माना जाता है पुरे ब्रह्मान में बच्चों को इनसानों का सबसे सुध रूप माना जाता है इसलिए लोग कन्याओं के रूप में देवी मा का पूजन करते हैं देवी भागवत पुरान के नुसार ऐसा माना जाता है कि लड़कियों की पूजा करने से भक्तों को उनकी पूजा का बास्तविक फल प्राप्थ होता है विसेश रूप से नौ दिनों तक वरत रखने वालों को नवरातरी के अंत में कन्याओं की पूजा अवस्ते करनी चाहिए कन्या पूजन प्रमपरागत रूप से भक्तोदोराश्टमी या नौमी के दिन किया जाता है चोटी लड़किया जिने विसेश रूप से आमंत्रित किया जाता है फिर उसके बाद मादुर्गा का रूप मानकर पूजन किया जाता है घर पर आमंत्रित चोटी बच्चियों को पैट धुला कर और पैरों को रंग कर आसन बिछा कर बैठा आ जाता है आसन प्रबैठी नो कन्याओं को खीर पूरी हलुआ चना अत्यादी परोसा जाता है और भोजन गरहन करने के बाद उन्हें दच्छिना देकर विदा किया जाता है भागलपूर में नवरातरी की धूम देखी जा रही है जिले के सबसे बड़े दुर्गा मंदिर सिद्ध पीट दुर्गा मंदिर भ्रमरपूर में आज स्रध्धालों की भारी भी रुम्री रजारों की संख्या में स्रध्धालों मादुर्गे की पुजार चना करने पहुंच खास कर खोईचा चड़ाने के लिए महलाएं उत्साहित होकर मंदिर पहुच रही है। कोतवाली इंस्पेक्टर देवानन इंस्पेक्टर किसना सहित थाने के पता दिका दिका दियों के सामने CTDSP अजय कुमार चौतरी ने इस्टार का बैच लाकर सुबकाम नाये दी। का जो प्रावधान किया गया है और सी प्रावधान के तहत और सी क्रम में एसाई जहरांपाल, विद्ध्यासिम और मन्मी पास्वान जो कोतवाली थाना में पदस्थापित हैं। एसाई से प्रम को प्रत्यनक्ती मिली है तो आज न को एक प्रिक्डिया बाटिया है जो içerimonial को तो पर ढखांती स्टार का शियले इनसे सम्मानित क्या गया है और जन्ता से मेरा यही अपील है कि वो इसकुरे प्तेवहार में है